radha Krishna के कल रात के एपिसोड में दिखाया जाएगा कि जो ऋषि Vedviyas हैं उनकी एंट्री द्वारका में होगी और अतिथि सत्कार करते हुए श्री कृष्ण राधा से कहेंगे कि देखो राधा, ऋषि Vedviyas जी के भोजन में कोई कमी ना रहने पाए। और जैसे ही वह भोजन ग्रहण कर रहे होते हैं, वहाँ बलराम दाऊ निषाद उन्मुख के साथ ढोल नगाड़े लेकर के उनके आगमन की खुशी मनाते हुए बजाना शुरू कर देते हैं, जिसे देखकर उन्हें इतना ज़्यादा क्रोध आता है और कहते हैं कि ऐसी खुशी किस बात की जो खाने में ही बाधा डाल दे या किसी कार्य में बाधा डाल दे। तभी वहाँ श्री कृष्ण आते हैं और कहते हैं कि अरे महर्षि, आप इतना ज़्यादा क्रोधित क्यों हो रहे हैं? ये देखिए बाल गणेश को कैसे अपनी एकाग्रता और सच्चे मन से अपने भोजन का आनंद ले रहा है। यहाँ ऋषि Vedviyas गणेश जी पर नज़र डालते हैं, जो कि वाकई में बहुत आनंद से अपने भोजन को खा रहे होते हैं और सारी एकाग्रता वो भोजन पर लगा रहे होते हैं। ये देखते हुए Vedviyas जी अनाउंस करते हैं कि मुझे गणेश की एकाग्रता बहुत भा गई है और इसकी एकाग्रता से बहुत ही ज़्यादा प्रभावी होकर मैंने ये फैसला लिया है कि महाग्रंथ महाभारत का जो रचना होगी वो सिर्फ़ और सिर्फ गणेश के हाथों ही होगी। ये सुनकर गणेश बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और यही सब देखने के लिए मिलने वाला है आपको आगे आने वाले एपिसोड में, जिसमें देखना होगा बेहद इंटरेस्टिंग कि आखिर कैसे महर्षि के सानिध्य में श्री गणेश के हाथों लिखा जाता है ये अद्भुत ग्रंथ। ऐसे ही मज़ेदार अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।